यहाँ पर बात करेंगे DCC vs COB के बीच जो यहाँ पर मुकाबला खेला जाएगा। देखा जाए डीसीसी की टीम एक मुकाबला ऑलरेडी अभी खेल रखी है, सीरीज में तीन मुकाबले वैसे तो खेल रखी है। तो हम लोग लगातार हंगरी टी टेन बेहतर जा रहा है भगवान की दुआ से, तो आशा करेंगे यह मुकाबला भी हम लोगों के लिए बेहतर जाए। लेकिन दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी एक बेहतर से बेहतर टीम बनाने में जितनों चीज़ों की आवश्यकता होती है सारा कुछ लाइन के बाद प्रोवाइड करता हूं अपने टेलीग्राम चैनल पे। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर कमेंट फर्स्ट जो होता है वीडियो पे, वहां पर भी टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे तो ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे। यहाँ पर बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड किया जाता है। तो मेरे भाई यहाँ पर COB का यहाँ पर स्कोर कार्ड हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। एम सोबन यहाँ पर 18 का योगदान दिया, यू मोहम्मद 24 का, तो इस प्रकार से इनका है। गेंदबाजी देखी जाए तो ये इनका गेंदबाजी चल रहा है, इनकी टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग नज़र आ रही है सामने वाली टीम से, तो ज़्यादा से ज़्यादा गेंदबाज और इनके टॉप ऑर्डर पे फोकस करेंगे और जो बढ़िया गेंदबाजी करता है, बेहतर ऑलराउंडर है, उनको कैप्टन वाइस देने का प्रयास करेंगे। तो चलिए कॉम्बिनेशन वक्त हम लोग समझेंगे, वीडियो बड़ा करके ज़्यादा फायदा है नहीं। तो दोस्तों DUCC एक मुकाबला खेल रहे कि उसके ऊपर सारे लोगों को नज़र होना चाहिए। वैसे देख लेते हैं इनका ये लास्ट मुकाबले का स्कोर कार्ड इस प्रकार से काफ़ी कमज़ोर सा नज़र टीम आ रही है, लेकिन अभी जो मुकाबला चल रहा है सामने वाली टीम स्ट्रॉन्ग थी, लेकिन उनका तीन विकेट जल्दी गंवा देने की वजह से थोड़ा सा यहाँ पर अच्छा साबित कर रही है, लेकिन फिर भी हमारा मानना है कि इनकी टीम को हार का सामना करना पड़ेगा। तो मेरे भाई चलिए सीधे कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों सबसे पहले COB के सारे गेंदबाज को पिक करने का प्रयास करेंगे। ए माथुर को यहाँ से पिक करेंगे, इनके अलावा ए जैकब को पिक करेंगे, तीसरा गेंदबाज यहाँ से एस कुमार हो जाएगा, चौथा यहाँ पर एस भट्ट हो जाएगा, पांचवा यहाँ पर एच उल्ला हो जाएगा। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से एम शोभन को यहाँ से पिक करेंगे, यू मोहम्मद को पिक करेंगे, इनका ओपनर प्लस यहाँ पर पाँच हम लोगों ने पिक कर लिया। डीसीसी की तरफ से बेस्ट देखा जाए तो देखो बेस्ट यहाँ पर इस तारीख यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। वैसे पी सिंह विकेट कीपिंग कर रहे हैं, अब्दुल हसीब यहाँ से इंपॉर्टेंट होगा, इनके अलावा वाई सिंह यहाँ से बेहतर ऑलराउंडर है, इनके अलावा डी गायकवाड़ खेलेगा तो इंपॉर्टेंट, लास्ट मुकाबला नहीं खेल रहा तो इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो के घुमाने की बात, अगर यदि आप ओपनर को ड्रॉप कर रहे हो तो ये शुरुआती दो ओवर डालता है, अभी एक विकेट ये ले गए हैं। हालांकि यहाँ से आर कुमार भी भी नरास नरासिमन को यहाँ से पिक करेंगे। अब देखो के घूमन, आर कुमार, इन सबको भी आप हम लोग एक तरीका से देखा जाए तो पिक कर सकते हैं। तो वो हम लोग क्या करेंगे, लाइनअप बात हम लोग समझेंगे। लेकिन फिलहाल अभी जो है मैं एक टीम ऑलरेडी बनाया हूँ। कैप्टन बीसी के लिए यहाँ पर एस कुमार जो कि डेथ ओवर में गेंदबाजी करता है, साथ में बल्लेबाजी भी ताबड़तोड़ कर लेता है। तो कैप्टन हमारा यहाँ से एस कुमार है। बीसी के लिए यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ कि इनके ऊपर जाया जाए, हो सकता है इनके मैं गेंदबाज एच उल्ला या फिर एस भट्ट के ऊपर जाऊँ, लेकिन अभी के तुलना पे हसेब अब्दुल हसेब जो इंपॉर्टेंट है ये गेंदबाजी करना स्टार्ट कर दिए हैं। तो गेंदबाजी से भी आपको पॉइंट देंगे और बल्लेबाजी से भी पॉइंट देने की क्षमता रखेंगे। तो कैप्टन वॉइस का वो भी ठीक ठाक है, हालांकि उनकी टीम थोड़ी सी कमज़ोर सा नज़र आ रही है, ऐसा भी कर सकते हो। इसमें देखो यू मोहम्मद को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा गेंदबाज ही इनका ले लोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा टीम कॉम्बिनेशन, क्योंकि गेंदबाजों के ऊपर जाओगे तो ज़्यादा बेहतर करने का प्रयास रहेगा। तो यहाँ से आप आर कुमार या फिर जो अभी एक विकेट लिए हैं कि घुमाने इनके ऊपर जा सकते हो। तो कैप्टन वीसी फिलहाल इनको रहने देते हैं। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए ये टीम सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा कहाँ, अपने Teligram channel Domestic Playing11 पे। तो आशा करते लक्ष्मी माँ, बिसरी माँ और भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए, सारे लोगों पर सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे, इसी उम्मीद के साथ वीडियो को भी समाप्त करता हूँ।